दोस्तों क्या आप भी इस तरह से नीचे जैसा नाम दिखाई दे रहा है आपको, दोस्तों आप जैसा देख पा रहे हैं नीचे भी नीचे नाम दिखाई दे रहा है आपको, ये जो नीचे दिखाई दे रहा है नाम बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों। नीचे नाम लिखा हुआ है मेरा नाम मिस्टर Shanu kumar. तो दोस्तों आप भी अगर चाहते हैं कि इस तरह से अपने फ़ोन के जस्ट नीचे नाम लिखें तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो दोस्तों, वीडियो को इस तरह से यहाँ पे लाइक बटन पे क्लिक करके लाइक कर दीजिए। लाइक करने के साथ साथ हमारा चैनल का जो सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है, अगर वो रेड कलर का है तो प्लीज़ यार प्लीज़ उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ घंटी का बटन आएगा साइड में, छोटा सा छोटा सा घंटी का बटन आएगा, उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है दोस्तों, ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन जो सारे नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है अपना नाम, जिससे कि मुझे भी पता चले कि आप भी हमारी वीडियो को देखते हैं, आप भी हमारे रेगुलर व्यूअर हैं। दोस्तों मैं हर एक कमेंट को पढ़ता हूं और उसका रिप्लाई भी देता हूं दोस्तों, और उस पर आप कमेंट ज़रूर करना। ओके, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपने कमेंट भी किया होगा और वीडियो को लाइक भी किया होगा, और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि आपके भी दोस्त इस तरह की एनिमेशन का यूज़ कर सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। So let's the start video. तो दोस्तों हम आ चुके हैं मोबाइल की होम स्क्रीन पर। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन के जस्ट नीचे आप अपना नाम कैसे लिख सकते हैं, और वो भी बहुत अच्छी तरीका से स्टाइलिश लगेगा फ़ोन आपका भी। तो चलिए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हुए बता देते हैं आपको कैसे लिखना है। सबसे पहले आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि इसमें एक एप्लीकेशन का यूज़ किया गया है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, इसकी टेंशन आप बिल्कुल भी मत लेना। तो चलिए सबसे पहले उसका सेटअप देखते हैं, इसके बाद एप्लीकेशन को आप Download करना सबसे पहले देखना बहुत ही ज़रूरी होता है, वरना आप नहीं कर पाएंगे। ओके, तो चलिए मैं उस एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन करता हूँ। तो देखिए जैसे ही मैं इसको ओपन करूँगा तो इसमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों हमें इस तरह इसमें दो परमिशन होंगी। आप अगर पहली बार ओपन करेंगे तो दो परमिशन दिखाई देंगी और छोटा सा ऐड भी आ सकता है दोस्तों। तो इसको ऐड को देख लेना है थोड़ी देर और फिर कट कर देना है। ओके दोस्तों, यहाँ से इसको कट कर देना है और दो परमिशन ध्यान से ऊपर होंगी, उनको अलाउ जरूर करना है। ओके, डिस्प्ले वाला था तो डिस्प्ले वाली जो परमिशन होगी उनको अलाउ कर देना है। इसके बाद में आपको सबसे पहले क्या करना है, नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद में आपको बैटरी, सॉरी एक मिनट, इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको ये ऑप्शन ऑफ रखना है, ये जो दिखाई दे रहा है ये ऑप्शन ये ऑप्शन इस तरह से ऑफ रखना है। ओके, इसके बाद में नीचे जाना है, जस्ट ये जो शो बैटरी का ऑप्शन है ये भी हमें ऑफ रखना है। अब इसके बाद में हमें ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है साइड में स्लाइड कर देना है। ओके, और यहाँ पे हमें इस ऑप्शन को ऑन कर देना है और साथ ही साथ हमें यहाँ पे भी इस पे भी क्लिक करना है। सबसे पहले मैं इसको ऑन कर देता हूँ और इसको भी ऑन कर देता हूँ और टेक्स्ट पर पे यहाँ पे आपको लिख देना है, जैसे जो भी आपका नाम हो, जैसे मैं अपना नाम लिख देता हूँ। तो दोस्तों ऐसा नाम लिखने के बाद में अपना ये देखिए जस्ट नीचे क्लोज ऑप्शन दिखाई दे रहा है नाम लिख के। दोस्तों मेरा नाम पहले से थोड़ा गड़बड़ था इसलिए मैंने फिर से नाम लिख दिया है। तो यहाँ पे ये देखिए नाम लिखने के बाद में ऐड बटन पे क्लिक कर देना है, ये जो दिखाई दे रहा है तो इस तरह से लिख कर आ जाएगा। ये जो दिखाई दे रहा है
क्या कर रहे हो?
क्लोज दिखाई दे रहा है, जस्ट नीचे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे ये क्लोज दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लोज पे क्लिक करने के बाद इसके बाद में दोस्तों एनिमेशन जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है। एनिमेशन वाले में यहाँ पे आपको ये चार जो हैं ये फ्री हैं, बाकी के पेड हैं। तो यहाँ पे मैं रबर बाउंड लगा दूंगा, जो कि मतलब ऐसा लगता है जैसे बढ़ रहा है, अपने आप खिंच रहा है। तो ये मैंने लगा रखा है, आप यहाँ पे कोई सा भी लगा सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अपने अनुसार आप लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये लगा दिया है। इसके बाद में क्लोज कर देना है इसको भी, यहाँ नीचे क्लोज बटन पे दबा के इसको क्लोज करने के बाद में नीचे जाना है थोड़ा सा। एनिमेशन स्पीड को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे इसके बाद में मैं एनिमेशन लगाता हूँ, ये रबर वाला ज़्यादा बेस्ट लगता है, यहाँ पे ये खिंचता बढ़ता है, ये अच्छा लगता है। इसके बाद नीचे जाएंगे, साइड ड्यूरेशन कितनी लंबी हो जाएगी, मतलब यहाँ से मीडियम रखना है इसको। इसके बाद टेक्स्ट साइड आ जाता है, यहाँ पे आप अपना टेक्स्ट साइज अपनी डिस्प्ले के अनुसार रखिएगा। ओके, आपकी डिस्प्ले जितनी बड़ी हो, यहाँ से छोटा या बड़ा जितना चाहे उतना कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे भी अपनी डिस्प्ले के अनुसार ही रखा है इसको, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों कितना बेहतरीन लग रहा है आपका ये। यहाँ पे आप साइड भी चेंज कर सकते हैं, चाहे तो बिल्कुल साइड में कर दिए, चाहे तो बीचों बीच में, बिल्कुल मध्य में रखना है आपको, सेंट्रल पे। ओके, इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना ही सेटअप होता है। इसके बाद आप अपना यहाँ से कलर भी चूज कर सकते हैं, टेक्स्ट कलर। यहाँ से मैं कलर के लिए, सॉरी दोस्तों यहाँ पर पेड है तो इसके लिए मैं नहीं एडवाइस करूँगा कि आप इस पर पे करें, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो यही ब्लैक रहने दीजिए, अच्छा लगता है दोस्तों। जैसे ही होम स्क्रीन पर जाएंगे तो देखिए दोस्तों कितना अट्रैक्टिव लग रहा है और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लग रहा है देखने में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक और दोस्तों में कर दीजिए शेयर, ताकि आपके भी फ्रेंड लोग इसको सीख सकें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल नोटिफिकेशन पर सिलेक्ट कर लेना, ताकि मेरी वीडियो के टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों बस ये वीडियो यहीं तक ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।